हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं Prabhaat और आप मेरे साथ देख रहे हैं बिजनेस और फाइनेंस ब्लॉग। जो खुद ही एक न्यूज पब्लिकेशन, न्यूज पब्लिश करती है, हम उसी स्टॉक, उसी कंपनी के बारे में इंफॉर्मेशन लेके आए हैं, क्योंकि वो इस कंपनी स्टॉक मार्केट में लिस्टेड है। तो हमने सोचा क्यों नहीं उसी के ऊपर जो स्टॉक एनालिसिस है उसके ऊपर बनाते हैं थोड़ा सा स्टडी, जो आपके सामने रखने का प्रयास करते हैं। इस कंपनी के बारे में आपने देख लिया होगा, यह है Dainik Bhaskar DB Corp limited. इसकी मार्केट में, अ, लिस्टिंग हो रखी है इसके शेयर्स को, जिसको आप फ्रीली ट्रेड कर सकते हैं। यदि आपके पास डीमैट अकाउंट हो तो आप मार्केट में इस किसी भी ब्रोकर के थ्रू जा सकते हैं और ब्रोकर के वेबसाइट्स पे जा करके इनके स्टॉक को आप खरीद और बेच सकते हैं। सॉरी दोस्तों, मैं यहाँ पे कोई आपको एडवाइस देने नहीं आया हूँ जिससे स्टॉक को खरीदिए या बेचिए। मैं यहाँ पे केवल स्टडी पर्पज़ के लिए लेके आया हूँ, जो कि यहाँ पे जानने का प्रयास करूँगा। ये कंपनी है जो खुद इतनी बड़ी न्यूज़ चलाती है, तो उनकी खुद की न्यूज़ क्या होनी चाहिए, उसके क्रम में इनका स्टॉक का क्या एनालिसिस कहता है, क्या कुछ कहता है। हम चलते हैं सीधे सीधे इसके बीएसई भी होटल पर देखता हूँ, जो आज के दिन इसके स्टॉक में 0.14% की जंप आई, जो कि हल्की सी जंप थी, जो कि दो सौ चौवन रुपये के आसपास ट्रेड हो रहा है स्टॉक्स। इसकी सबसे पहले बात करेंगे कंपनी की, जो हमने पहले आप जानते होंगे इसकी सारी, अ, चीज़ें आती है, अ, न्यूज़ मीडिया में सारी चीज़ आती है। तो हम जानने का प्रयास करते हैं पहले क्या करती है कंपनी की सारी हिस्ट्री। हम चलते हैं सीधे इसके वेबसाइट्स के ऊपर। आप देखते जानते होंगे ये कंपनी आपने न्यूज़पेपर दैनिक भास्कर पढ़ा होगा, ये क्या क्या करती है। ये प्रिंट बिजनेस करती है, रेडियो करती है, डिजिटल बिजनेस करती है, विजन वैल्यू करती है, इंफ्रास्ट्रक्चर का काम है इनका, और ये डायरेक्टरशिप प्रोफाइल है। आप देख सकते हैं सारे इन्फॉर्मेशन इनकी वेबसाइट्स पे अवेलेबल है। आ, जो भी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए, प्रेस रिलीज है, आ, या तेईस चौबीस का जो डेटा है वो है, इन्वेस्टर प्रोडक्शन प्रेजेंटेशंस हैं जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर का, इसके साथ साथ दिसंबर का है। हर पीरियड का कुछ ना कुछ इनके पास इन्फॉर्मेशन है, क्योंकि ये इनके सारे डायरेक्टर्स नंबर्स और इसके सारे इन्फॉर्मेशंस मैंने आपके सामने रखा। इनके अलग अलग भाषाओं में कितने सारे न्यूज़पेपर्स आती हैं अलग अलग। यदि यहाँ पे देखें अक्रॉस बारह स्टेट, स्टेट के अंदर करीब thirty, sixty one editions and two twenty sub editions आती है इनकी, जो सारी इन्फॉर्मेशन इनकी वेबसाइट्स पे हैं, जिसमें कि यदि देखें इसमें गुजराती, हिंदी, मराठी, दिव्य भास्कर, दैनिक भास्कर, ऐसे ऐसे नाम से इनके पास आते हैं। आ, कुछ इनके इन्फॉर्मेशन जो रेडियो चैनल है जिसमें माई एफ एम, चलो बजाओ सुनते रहो, डिजिटल प्लेटफॉर्म इनके पास हैं, जो पोर्टल हैं जो कि दैनिक भास्कर हैं, दिव्य भास्कर हैं, Divya Marathi and Divya Money Bhaskar dot com है। सारे इसके जो कि इनके मैगजीन्स भी आते हैं, आज ज़िंदगी, ये सारे मैगजीन्स आप देख सकते हैं, कुछ कार्टून्स आप आती हैं, इनकी सी एस आर इनिशिएटिव्स भी हैं जिसमें ये सारी चीज़ें उनके पास कवर होती है। इनका सारी चीज़ हमने यहाँ पे एक थोड़ा सा रखने का प्रयास किया। अब चलते हैं सीधे सीधे इनके स्टॉक के ऊपर और स्टॉक में जानते हैं क्या इनका रैली का क्या है माहौल, मार्केट में क्या इनके लिए सोच सोचते हैं इन्वेस्टर, क्या इनकी कंपनी के इनके मैनेजमेंट में पैसा लगाया जाए ना लगाया जाए, कितना ट्रस्ट बना पाए हैं अभी तक मार्केट में जब से आए हैं तब से। तो हमने सीधा इसका चलते हैं फिफ्टी टू हाई के ऊपर, तो तीन सौ तिहत्तर का फिफ्टी टू हाई है और चौरानवे रुपये का फिफ्टी टू लो की बात कर रहे हैं। और अभी दोनों का एवरेज निकाल के देखेंगे तो एवरेज अभी का जो ट्रेड है वो दो सौ चौवन के आसपास है, अर्थात ये ब्रेक इवन पॉइंट दोनों के एवरेज यदि निकाल के प्लस करके डिवाइड बाय टू करेंगे तो आपके पास एवरेज निकल के आता है और वो एवरेज के आसपास आप देखेंगे ट्रेड होने वाला स्टॉक्स चल रहा है। ये खरीदने वाला है, बेचने वाला है, मैं आप, मैं आपको इसमें कुछ भी एडवाइस या रिकमेंडेशन नहीं कर सकता किसी स्टॉक के ऊपर। चलते हैं सीधे इसका फेस वैल्यू देखते हैं। फेस वैल्यू क्या कहते हैं स्टॉक का। फेस वैल्यू इस स्टॉक की मुझे लगता है दस रुपये के आसपास होगा, करेक्टली दस रुपये का स्टॉक प्राइस है। पीवी के रेशियो की बात करूँ तो करीब थर्टीन पॉइंट टू जीरो के आसपास है। ईपीएस की बात करूँ तो सिक्स पॉइंट नाइन जीरो के आसपास की है। अब इंडस्ट्री पता है प्रिंट मीडिया है, बाकी इलेक्ट्रॉनिक भी तो काम करती है, डिजिटल भी काम करती है। अब एक दिन का चार्ट आपको पता ही है, पाँच दिन के चार्ट देखेंगे तो पाँच दिन के चार्ट में इनकी रैली देखने को मिली है, जिसमें कि अच्छी खासी जंप भी लगी थी स्टॉक के ऊपर। पाँच दिन की चार्ट की बात करूँ तो पाँच दिन के चार्ट में बिल्कुल ही गिरावट देखने को मिली है, लेकिन थोड़ी सी उसमें वी शेप आने का प्रयास किया है स्टॉक ने, जहाँ पे मूवमेंट ज़्यादा हुआ है। क्योंकि अक्सर होता है मार्केट में खरीद बाय और सेल का फंडा ही यही है, क्योंकि जब कोई बाय नहीं करेगा, कोई सेल नहीं करेगा, कोई प्रॉफिट कैसे निकाल सकता है। तीन महीने के चार्ट इनके देखेंगे अच्छी खासी रैली, जो कि फिफ्टी टू हाई की बात कर रहे थे तीन सौ चौवन के आसपास, जो रिसेंटली इसने अभी तक मुझे लगता है जनवरी, ये जनवरी ट्वेंटी फोर्थ को इसने अपनी फिफ्टी टू हाई को ब्रेकआउट किया था। आ, छः महीने के बाद में छः महीने में यही डेटा निकल के आता है। इसका, इसका मतलब है इसके फिफ्टी टू हाई के बाद इस स्टॉक में थोड़ी सी बिकवाली चल रही है। आगे बिकवाली जारी रहेगी या नहीं जारी रहेगी ये थोड़ा सा कहना मुश्किल है, क्योंकि यहाँ पे चार्ट के बेसिस पे ये कह रहा था जो इन्वेस्टर का जो पोजीशंस है वो पोजीशंस यहाँ पे स्टेबल बनी हुई है एज पर द चार्ट के अकॉर्डिंग जो चीज़ें हैं। अब चलते हैं सीधे सीधे इसका हम फंडामेंटल्स की तरफ चलते हैं और फंडामेंटल्स में जानने का प्रयास करते हैं जो कॉर्पोरेट एक्शंस में क्या है। अब हम जानते हैं तेईस के अंदर इसने तीन बार इसने डिविडेंड डिक्लेयर किया था। सोचिए इकतीस पाँच, एक आठ और सात ग्यारह को, अर्थात एक साल में इसने तीन तीन छः दो आठ रुपए का डिविडेंड दिया। स्टॉक कितने का है? साढ़े तीन सौ के आस, दो सौ चौवन के आसपास ट्रेड होने वाला स्टॉक आज के डेट में। इसने एक साल में आपको आठ रुपये का एक्स्ट्रा बेनिफिट दिया। साथ में यदि इसका स्टॉक रेट बढ़ा है तो वो भी बढ़ता ही जा रहा है। हम वो परसेंटेज की बात करेंगे आगे चल के।
इसका रिजल्ट के पार्ट क्या कहती है? रिजल्ट के पार्ट में देखेंगे तो मिलियंस की बात में उन्होंने कहा है तो पहले सितंबर क्वार्टर में करीब पाँच सौ छियासी करोड़ मिलियंस का इसका टोटल रिवेन्यू था, जो कि बढ़ के छः सौ तैंतालीस मिलियंस का हो गया। वही पार्ट यदि प्रॉफिट के पार्ट में बात करें तो नेट प्रॉफिट 100 करोड़ के 100 मिलियंस के आसपास था, जो कि 122 मिलियंस का हो गया, जो कि 22 परसेंट के आसपास की इसमें ग्रो लेवल हुई है। यदि 22 परसेंट की ग्रो लेवल हुई है, इसके बेसिस पे जो वो जो आपको ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो भी इकतीस पॉइंट फोर वन परसेंट के आसपास की ग्रोथ किया है। चलते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न में। शेयर होल्डिंग पैटर्न में जो प्रमोटर होल्डिंग है, प्रमोटर ने इसकी होल्डिंग को करीब बहत्तर परसेंट के आसपास रखा है। हाँ, उसमें से लगता है पिछले जो सितंबर था उसमें से 0.01 परसेंट की बिकवाली कर दी है, जो कि मुझे लगता है पब्लिक के पास ट्रांसफ़र हुई है। और पब्लिक के पास जो है होल्डिंग करीब 28 परसेंट के आसपास की है, थोड़ी सी ऊपर नीचे चलती है। मैंने राउंड राउंड ऑफ फिगर बताया आपको। एनालिसिस के पार्ट में हम जब जाते हैं तो आपको ये नज़र आता है ये स्टॉक ने क्या परफॉर्मेंस किया है, किस लेवल पे किया है। तो उसको एक साल के अंदर सीधे सीधे दिखती है स्टॉक ने 161 परसेंट का जंप दिया। ऐसे ही दो साल के अंदर 194 परसेंट का जंप दिया, तीन साल के अंदर 181 परसेंट का जंप दिया, पाँच साल उससे पहले का तो स्थिति इसका बिल्कुल ही ख़राब है, उसमें कुछ भी कहीं कहा जा सकता, क्योंकि इसके कंपैरेटिव पाँच साल में सेंसेक्स आपको हंड्रेड परसेंट के आसपास का <laughs> जनरेट करके दे चुका है, और बाकी जो पीयर्स कंपनी है वो आपको one ninety one thirty four percent का जंप मार्केट को दे चुका है। इसके यदि तीन साल तक के डेटा को एवरेज निकाल के देखा जाए तो तीन साल तक में 181 परसेंट, दो साल में 194 परसेंट एंड वन एक साल में 161 परसेंट के आसपास की राउंड ऑफ फिगर आ रही है, जबकि सेंसेक्स में 26, 27, 148, 49 परसेंट के आसपास की जंप मार्केट में उछाल के साथ दिया है। तो ये ऑन एवरेज यदि मार्केट में इसकी अभी बिकवाली चल रही है, यदि ये थोड़ा सा और स्टेबिलिटी की तरफ जाता है, जैसे कि दो वीक में थोड़ा सा स्टेबिलिटी आया है, एक महीने में थोड़ी गिरावट आई है, लेकिन उसको ऑन एवरेज देखा जाए छः महीने में थोड़े से डाउन साइड देखी है, लेकिन तब भी सात परसेंट के आसपास की जंप है। इस एवरेज से देखा जाए तो स्टॉक में परफॉर्मेंस बेहतर कर सकता है, बेहतर यहाँ पे ट्रस्ट बिल्डअप है इन्वेस्टर का। अब हम चलते हैं जो इसका पब्लिक होल्डिंग की है स्टॉक, जो रेस्ट seventy one seventy two percent के आसपास के बाद की जो निकल के आती है, वो कितनी परसेंट जो है ट्वेंटी एट परसेंट के आसपास का जो होल्डिंग है, उसमें से कौन से लोग ऐसे बैठे हैं जो कि एक पोजिशनल ट्रेड बना के बैठे हैं, जिनको लगता है इनके मैनेजमेंट में हमें कुछ जनरेट करके देगा, रेवेन्यू जनरेट करके देगा, और वो बाद में जब शेयर की रेट बढ़ेगी तो वो निकलने का प्रयास करेंगे। उसमें से सबसे पहला नाम मैं देखता हूँ जो कि एफ I की तरफ से है, जो कि नालंदा इंडिया Nalanda India equity funds limited है। इसने इन्होंने करीब दस परसेंट के आसपास की होल्डिंग बना के रखी है। इसके साथ साथ Somerset emerging market small cap fund है एलएलसी है जो कि फॉरेन है, जो जिन्होंने पोजीशन तो बनाया था स्टार्टिंग में, लेकिन अभी रिसेंटली इनका कोई पोजीशन नहीं है। डीआई की बात करें तो डीआई में कौन कौन सा डीआई इनमें इन्वॉल्व है। जहाँ पे एचडीएफसी नाम आती है ना, उसका पोजीशन बिल्कुल ही करेक्ट होता है। एचडीएफसी यहाँ पे पोजीशन बना के रखा हुआ है। H D F C small cap जिन्होंने करीब ढाई परसेंट से पौने तीन परसेंट के आसपास होल्डिंग बना के रखी है। यदि आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल के प्रूडेंशियल की बात करें, उन्होंने अपनी स्टेक नहीं रखी है, पहले इन्होंने स्टेक रखी थी, बाद में उन्होंने बेच दिया होगा। यदि H ICICI Prudential multi assets fund की बात करें तो उन्होंने पोजीशन बना के रखा है एक परसेंट के आसपास। पब्लिक के पास जो होल्डिंग है, पब्लिक के पास होल्डिंग में जो सबसे पहला नाम निकल के आता है उसमें पैरिक परेश शाह, जो शायद इनके पास वन एक परसेंट की होल्डिंग है। बाकी जो होल्डिंग है वो ऐसा कुछ नाम नहीं आ रहा, बाकी पब्लिक के पास ही होल्डिंग होगी, जो कि इंडिविजुअल ट्रेडर्स होते हैं, इंडिविजुअल इन्वेस्टर हैं, उनके पास इसकी पोजीशंस हैं। इसके बेसिस पे जो मैंने इस पे देखा, जो इनका चार्ट चार्ट कहते हैं, चार्ट में इनका दो साल या तीन साल के डेटा बिल्कुल करेक्ट आती है। हाँ, उससे पहले की डेटा थोड़ा सा बिल्कुल नेगेटिव मूवमेंट में मूवमेंट में था, लेकिन रिसेंटली कुछ सालों से इनका जो डेटा है, कोई भी स्टॉक को परखने के लिए दो तीन साल का डेटा बेहतर होता है। उसके बेसिस पे इसका जो परफॉर्मेंस है वो परफॉर्मेंस होना चाहिए और भी बेहतर होना चाहिए, जहाँ की इसको बेसिस पे मानते हुए चलते हैं दोस्तों। यदि मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब बिल्कुल करना, कोई कमेंट भी कर सकते हो यदि कोई आपको कमियां नजर आ हो, क्योंकि ये कंप्लीटली एजुकेशन पर्पज़ के लिए होता है। Thank you so much for joining. यदि आप इस, इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो हमारी मोटिवेशन बढ़ेगी और हम और भी अच्छे से कुछ और नया स्टॉक्स, नया एक्टिविटीज़ आपके साथ रखेंगे, जो कि आपको अवेयरनेस, एजुकेशन और लर्निंग के पर्पस में आपको एक काम आ सके। Thank you so much for joining.